Hello friends, welcome to easy notes for your online study channel. आप सबके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर UGC NET 2023 का जो लेटेस्ट क्वेश्चन पेपर है कौन सा है, अगर हम बात करें पेपर टू, पेपर टू का 11 मार्च का जो क्वेश्चन पेपर है वो आज सॉल्व करने वाले हैं। आपको बताने वाले हैं कि कैसे क्वेश्चन समाजशास्त्र यानी कि Sociology में पूछे गए। चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आप सबसे मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि पेपर वन की जितनी भी कॉन्सेप्ट है, जितनी भी उसकी लाइव क्लासेस हैं, पीडीएफ है, सब हमारे चैनल पर अवेलेबल है, हमारी वेबसाइट पे, हमारे Telegram पे वो भी आपको अवेलेबल हो जाएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, Sociology के क्वेश्चन देखते हैं कि कैसे क्वेश्चन एग्जाम में आए थे। और सबसे अच्छी बात क्या है कि यहाँ पर हम आपको एक्सप्लेनेशन भी दिखा रहे हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है आज की ये क्लास। तो सब लोग जुड़ जाइए और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। The first wave of feminism was synonymous with, नारीवाद की प्रथम लहर किसके समानार्थी है? ये क्वेश्चन नंबर वन जो पूछा गया एग्जाम में। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, स्त्रियों का नारी मताधिकार आंदोलन, कतरी आंदोलन। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध और 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में आते आते विरोध की लहर अमेरिका में शुरू हुई, जिसे नारीवाद की पहली लहर कहा जाता है। इसकी शुरुआत अमेरिका में सेनेका फॉल्स कन्वेंशन में हुई थी। क्वेश्चन नंबर टू, हु गवर्न्स पुस्तक के जो राइटर हैं, जो लेखक हैं, वो कौन है? तो सही आंसर है option number B, Robert Dahl. Robert Dahl एक प्रसिद्ध अमेरिकी राजनीतिविद, राजनीति संदर्भ विश्लेषक थे, जो 20वीं शताब्दी के महत्वपूर्ण विद्वानों में से एक थे। उनके द्वारा लिखी गई पुस्तकों में हु गवर्न्स और डेमोक्रेसी एंड इट्स क्रिटिक्स काफी प्रसिद्ध है। डहलन ने अपनी पुस्तक हु गवर्न्स में अमेरिकी नगर में लोकतंत्र और शक्ति के बारे में लिखा। उन्होंने यह अध्ययन किया कि अमेरिकी नगर के निकट स्थित नगरों में कौन से ताकतवर लोग हैं और वे अपनी शक्ति का किस तरीके से उपयोग करते हैं। Question number three, women's role in economic development पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही answer option number one, Esther Boserup. यहाँ पर इसका एक्सप्लेनेशन भी है, काफी एक्सप्लेनेशन है, तो जिसको भी ये पीडीएफ चाहिए चैनल को एज अ मेंबर ज्वाइन कर लीजिए और मेरे को एक बार इन्फॉर्म कर दीजिएगा जिससे कि मैं ये पीडीएफ आप तक पहुंचा सकूं। तो women's role in economic development पुस्तक के लेखक हैं एस्टर बोसरप। बोसरप एक डेनिश अर्थशास्त्री हैं जिन्होंने आर्थिक और कृषि विकास का अध्ययन किया था। क्वेश्चन नंबर फोर, एक मैचिंग दी गई है मॉडल ऑफ अर्बन इकोलॉजी और प्रोपोनेंट्स ऑफ मॉडल्स। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है।
ध्यान से देखिए, सकेंद्री यानी कॉन्सेंट्रिक कॉन्सेंट्रिक जोन मॉडल किसके द्वारा दिया गया? बर्गेस के द्वारा दिया गया। सेक्टर मॉडल होमर होएट के द्वारा दिया गया। मल्टीपल न्यूक्ली मॉडल किसके द्वारा दिया गया? हैरिस और उलमान के द्वारा। इकोलॉजिकल एनालिसिस किसके द्वारा दिया गया? इमोस हॉले के द्वारा। क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ पर भी एक मैचिंग आपके सामने जहाँ पर शब्दावली है और सिद्धांतकार द्वारा प्रयुक्त किया गया, यानी कौन सी शब्दावली या टर्मिनोलॉजी है और किसके द्वारा उस चीज का यूज किया गया। तो सही आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर बी, शासकीय अभिजात वर्ग परेटो, शासक वर्ग मार्क्स, वीटो समूह रीसमैन और शीर्ष नेता यानी कि टॉप लीडर्स है हंटर की। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये भी एक मैचिंग में है जहां पे कॉन्सेप्ट और थ्योरिस्ट यानी यहाँ से ज्यादा क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। अपचारी क्षेत्र पढ़ लीजिए ये क्वेश्चन, जहां चाहे आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं, पूरा क्वेश्चन स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो यहाँ पर पहले ऑप्शन का अपचारी क्षेत्र क्लिफोर्ड शॉ, उप सांस्कृतिक सिद्धांत कोहेन, विभेदक अवसर सिद्धांत क्लोवर्ट, लेबलिंग सिद्धांत हॉवर्ड बेकर का। क्वेश्चन नंबर सेवन, किसने रुग्ण भूमिका की अवधारणा बनाई? इस क्वेश्चन का जल्दी से आप लोग आंसर करिए, किसने, who gave the concept of sick role. भाई तैयारी कर रहे हैं, कैसे पता चलेगा कि हमारी तैयारी कैसे चल रही है? जब हम कुछ क्वेश्चन के आंसर भी बीच-बीच में देते रहेंगे तभी हम जान पाएंगे कि यस हमारी जो तैयारी है वो बेहतर चल रही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो क्या होगा? सही आंसर है option number B, Talcott Parson. इस क्वेश्चन का सही answer option number B, Talcott Parson ने अपनी पुस्तक द सोशल सिस्टम में रुग्ण भूमिका की अवधारणा प्रस्तुत की। पार्सन ने अस्वस्थ की भूमिका को विचलन के रूप में या सामाजिक अपेक्षाओं के विरुद्ध जाने के रूप में दिखाया, क्योंकि एक बीमार व्यक्ति के व्यवहार आदर्श से भिन्न पैटर्न होते हैं। स्वास्थ्य एक स्वास्थ्य एक कार्यात्मक समाज के लिए आमतौर पर आवश्यक है जो बीमार व्यक्ति को बीमार भूमिका में धकेल देता है। क्वेश्चन नंबर एट, किन विद्वानों ने भारत में जाति राजनीति के मध्य संबंधों पर व्यापक रूप से लेखन किया है? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी Rajni Kothari, Norman Palmer, D Miller, Colin Campbell. इन विद्वानों ने भारत में जाति राजनीति के मध्य संबंधों पर व्यापक रूप से लेखन किया है। प्रोफेसर रजनी कोठारी ने अपनी पुस्तक कास्ट इन इंडियन पॉलिटिक्स में भारतीय राजनीति में जाति की भूमिका का विस्तृत विश्लेषण भी किया है। क्वेश्चन नंबर नाइन, यहाँ पर एक मैचिंग जहाँ पे उसके लेखक और उनकी बुक के बारे में पूछा गया। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी A R Desai, peasant struggle in India, D N Danagere, peasant movement in India, David Hardiman, peasant resistance in India और बेरिंगटन मूर जूनियर की है social origins of dictatorship and democracy.
यहाँ पर ये आप अच्छी तरीके से देख लीजिए कि राइटर और उनकी बुक से भी क्वेश्चन आ रहा है। क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने कब का क्वेश्चन पेपर है, याद रखिए ये 11 मार्च का Sociology का 2023 का लेटेस्ट क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। Political elites, business elites, social elites और इंटेलेक्चुअल एलाइट्स यानी टर्म्स और उसकी मीनिंग पूछे गए हैं। तो राजनीतिक अभिजात क्या होता है, शक्ति का अभिजात, व्यवसायिक अभिजात, संपदा का अभिजात, सामाजिक अभिजात, सम्मान का अभिजात और बौद्धिक अभिजात, ज्ञान का अभिजात है। यानी question number ten option number B. Question number eleven, सही answer option number B, knowledge economy यानी ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था। उस अर्थव्यवस्था को किस रूप में जाना जाता है जिसमें बहुत सारा कार्यबल भौतिक उत्पादन या भौमिक वस्तुओं के वितरण में सम्मिलित नहीं होता, लेकिन उनके अभिकल्प यानी डिजाइन, विकास, विपणन, बिक्री और सर्विसिंग में कार्यरत रहता है। सही answer option number B. Question number twelve, यहाँ पर आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है कृतियों को, ठीक है। जो यहाँ पे बुक्स हैं उनको जो है उनके टाइम के अकॉर्डिंग लगाना है कि कौन सी पहले आई। तो सही आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी, यानी द जर्मन आइडियोलॉजी आई 1845 में, the division of labour in society 1893 में, economy of and society 1921, the culture industry 1944, the post modern condition 1979। तो इसका सही क्रम क्या है, डी सी बी ई ए। हो सकता है अभी यहाँ पर इस तरीके से आपसे क्रोनोलॉजिकल पूछा, हो सकता है अगले में इस तरीके की मैचिंग में पूछ लिया जाए कि कौन सी बुक कौन से ईयर में आई, ये मैचिंग में दिया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, उस प्रक्रिया को किस रूप में जाना जाता है जिसके माध्यम से सामाजिक जीवन के विभिन्न क्षेत्रों पर धर्म का प्रभाव क्रमिक रूप से शिथिल होता जाता है? सही answer option number D, secularisation यानी धर्म निरपेक्षीकरण। उस प्रक्रिया को धर्म निरपेक्षीकरण कहा जाता है जिसके माध्यम से सामाजिक जीवन के विभिन्न क्षेत्रों पर धर्म का प्रभाव क्रमिक रूप से शिथिल हो जाता है। धर्म निरपेक्षीकरण एक सामाजिक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से धर्म और राजनीति के विचारों को अलग कर दिया जाता है। इस प्रक्रिया में सही सभी धर्मों के लोगों को समानता दी जाती है और समाज में धर्म के आधार पर किए जाने वाले भेदभाव को कम करने का प्रयास किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, डेविड हार्वे लेखक और उनकी बुक यहाँ दी गई है और सही आंसर है option number C. David Harvey की जो बुक है वो कौन सी है, सोशल जस्टिस। आप लोग इंग्लिश हिंदी में यहाँ से भी देख सकते हैं, ठीक है। मैनुअल कैस्टेल्स यहाँ पर the urban question, John Logan और हार्वे अर्बन फॉर्चून्स, जिगमंड बोमेन की है wasted lights, modernity and its outcast. English Hindi दोनों में है तो आराम से इसको पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव फिफ्टीन, यहाँ पर एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर फिर से दिया गया है सोशल लेजिस्लेशन का, तो यहाँ पर जो सही क्रम है वो कौन सा है?
कौन सा अधिनियम कब आया, पहले के क्रम में लगाना है, तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर वन, यानी सबसे पहले क्या आया, सती उन्मूलन अधिनियम अठारह सौ उनतीस में, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में, मातृत्व लाभ अधिनियम 1961, समान पारिश्रमिक अधिनियम 1976, सती निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी। क्वेश्चन नंबर 60, वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में प्रमुख नगरों के उद्भव के संभावित कारणों को निम्नलिखित में से किसने व्याख्यायित किया है? सही answer option number C, Mark Jefferson. सही आंसर है मार्क जेफरसन। 1939 में प्रमुख नगरों के उद्भव के संभावित कारणों को जिन्होंने विश्लेषित किया, साथ ही उन्होंने बताया कि व्यापार और वित्तीय गतिविधियों के विकास, तकनीकी उन्नयन, नई यातायात तंत्र के प्रभाव से शहरों का विकास हुआ है। Question number 17, centre for contemporary cultural studies, one of the most influential centre to study culture is attached with, यानी संस्कृति के अध्ययन के लिए सर्वाधिक प्रभावशाली केंद्रों में से एक centre for contemporary cultural studies किससे संबंधित है? सही answer option number B, university of Birmingham. Birmingham विश्वविद्यालय इंग्लैंड में एक शोध केंद्र था जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में स्टुअर्ट हॉल ने की थी। क्वेश्चन नंबर 18, असर्शन रीजन का एक क्वेश्चन आपके सामने, जहां पहला क्वेश्चन है कि समाजशास्त्रियों को संकलनात्मक ब्रह्मांड से अनुभवजनक दुनिया को पृथक करना चाहिए जिसका वो निर्माण करते हैं। रीजन है कि वेबर के दृष्टिकोण में इतिहास सर्व विशिष्ट अनुभवजनक घटनाओं से संरचित है, इनका अनुभवजन्य स्तर पर सामान्यीकरण नहीं किया जा सकता। दोनों ही सही आंसर और correct explanation. Question number 19, Karl Mannheim की मैनहीम के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? अब इतना लॉन्ग क्वेश्चन को करने के लिए आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, तभी आप इस क्वेश्चन का सही आंसर कर पाएंगे। सही answer option number A, option number B, option number C और ऑप्शन नंबर ई होगा। यानी मैनहीम ने ज्ञान के समाजशास्त्र की व्यापक रूपरेखा बनाई। मैनहीम की प्रक्रियाएं तात्विक निष्कर्ष ज्ञान और सामाजिक संरचना के मध्य को स्पष्ट करती हैं। मार्क्स ने ज्ञान के समाजशास्त्र का आदर्श निर्मित किया और मैनहीम के अनुसार ज्ञान का समाजशास्त्र राजनीतिक जीवन के वैज्ञानिक मार्गदर्शन हेतु प्रेरित कर सकता है। क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही answer option number 1, A B C only. A B C यानी भारत के आधुनिक श्रमिक वर्ग ब्रिटिश काल के दौरान भारत में स्थापित आधुनिक उद्योगों, यातायात, परिवहन, कृषि व्यवसाय का प्रतिफल है। भारतीय श्रमजीवी शिल्पकारों से निर्मित हुआ मजदूरी अर्जनकर्ता बने। भारतीय श्रमिक वर्ग में राष्ट्रीय वर्ग चेतना शिक्षित मध्य वर्ग के बारे में के बहुत बाद में उदय हुआ।
क्वेश्चन नंबर 24, 21, उस पुस्तक का नाम क्या है जिसमें डब्ल्यू एफ ऑर्गबन ने प्रथम बार सांस्कृतिक विडंबना के बारे में परिचित कराया था? तो सही answer option number B, social change. इन्होंने क्या कहा कि और ऑर्गबन ने अपनी पुस्तक सोशल चेंज में सामाजिक परिवर्तन की सांस्कृतिक विडंबना का सिद्धांत प्रस्तुत किया। उन्होंने संस्कृति को दो भागों में भागा, वो कौन सी थी? भौतिक और अभौतिक संस्कृति। सोशल एग्रीगेशन यानी उस सामूहिक समूहन को किस नाम से जाना जाता है जिसका नेट से तब आविर्भाव होता है जब पर्याप्त व्यक्ति साइबर स्पेस में व्यक्तिगत संबंध की वेब्स बनाने के लिए सार्वजनिक चर्चा करते हैं? सही answer option number 1, virtual community. उस सामाजिक सामाजिक समूहन को आभासी समुदाय के नाम से जाना जाता है जिसका नेट से तब आविर्भाव होता है जब पर्याप्त व्यक्ति साइबर स्पेस में व्यक्तिगत संबंध की वेब्स बनाने के लिए सार्वजनिक चर्चा करते हैं। वर्चुअल कम्युनिटी एक ऑनलाइन समुदाय है जो इंटरनेट या डिजिटल माध्यम से एकत्रित होता है और इसमें समुदाय के सदस्यों के बीच में विभिन्न विषयों पर विचारों की विनिमय करने की आवश्यकता या अवसर होता है। क्वेश्चन नंबर 23, मानव प्राणी बिना स्थायी निवास के लाखों वर्षों तक जीवित रहा। दूसरा कथन है कि आरंभिक नगरों के उच्च विकास का प्रारंभ 12,000 साल पहले हुआ। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर 1, क्योंकि ये दोनों ही गलत है। दोनों ही गलत है कि सही है? प्राचीन समय में मनुष्य किसी स्थायी निवास के लाखों वर्षों तक विचरण करके भी जीवित रहा। दूसरा कथन कि विषय में 12,000 वर्ष पहले हुआ, क्योंकि मानव इतिहास के पहले ही नगरों का विकास हुआ मोहनजोदाड़ो, यानी दोनों ही कथन सही हैं। तो यहाँ पर ये जो ऑप्शन दिया गया है, अगर इंग्लिश में देखिए तो लिखा है करेक्ट और हिंदी में जो ऑप्शन दिया है वो गलत लिखा है। तो सही answer option number 1, both are correct. ऐसे ही हिंदी इंग्लिश में कभी-कभी आंसर अगर आपको गलत लगे तो किस ऑप्शन को सही माने, इंग्लिश ऑप्शन को सही मानेंगे, क्योंकि जो इन्होंने भी ये चीज़ ऑलरेडी एप्लीकेशन फॉर्म में भी कही है कि इंग्लिश वर्जन को वो लोग जो है प्रायोरिटी देंगे, यानी कि उसी को ही आंसर को सही माना जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24, लैंगिक संकल्पना के बारे में कौन सा कथ्य या तथ्य सही नहीं है? ऑप्शन इतने सारे दिए हैं, तो सही answer option number D, A B C, यानी ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है। यहाँ पर सही आंसर 1972 में ब्रिटिश समाजशास्त्री एन ओकले की पुस्तक में सेक्स जेंडर एंड सोसाइटी इसी चिंतन की आगाज थी। ओकले के अनुसार जेंडर सामाजिक सांस्कृतिक संरचना है जो स्त्रीत्व और पुरुषत्व की जड़ों को गढ़ने के सामाजिक नियम कानूनों का निर्धारण करता है। मीड ने लिंग में सांस्कृतिक अंतर का अध्ययन करने के करने वाले वो पहले मानव वैज्ञानिक थे। न्यू गिनी में उन्हें तीन जनजातियों मिली, तीन जनजातियां मिली, अरापेश, मुंडमोर, तचम्बुली, जिनकी लैंगिक भूमिकाएं नाटकीय रूप से भिन्न थी। तो यहाँ पर तीनों ही ऑप्शन सही हैं, यहाँ गलत लिख दिया है जो कि ऑप्शन ये गलत है, ये तीनों ही ऑप्शन यहाँ पे सही हैं।
ओ सॉरी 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 सॉरी, यहाँ पे क्या लिखा है, सही नहीं है, मैंने गलत कर दिया भाई, मैंने गलत किया है तो सही करना पड़ेगा। ये दोनों ही ऑप्शन यहाँ पे इन्होंने पूछा था कि कौन से ऑप्शन सही नहीं है, नॉट करेक्ट। अरे यार ये बड़ी हिंदी इंग्लिश गड़बड़ की हुई है। Which of the following facts are correct about the concept of gender. Question को देखो यार, हिंदी इंग्लिश में थोड़ा डाउट है यहाँ पे। कथनों का सही स्पष्टीकरण है, तो यहाँ पर सही नहीं की जगह जो यहाँ पर हिंदी फिर से गलत कर दिया है, लिखा है करेक्ट है, वही तो यहाँ पे मेरे को वही लग रहा है। यहाँ पर इनके बारे में कौन सी चीज सही है ये पूछा गया है, ना कि सही नहीं है। सही नहीं है क्यों पूछेंगे, वो यही पूछेंगे ना कि सही कौन सा है, पॉजिटिव चीज पूछेंगे, नेगेटिव चीज क्यों पूछेंगे। तो यहाँ पर आप लोग प्लीज हिंदी इंग्लिश पे ध्यान रखना। यहाँ पर आपने क्या करना है, इंग्लिश वाले ऑप्शन को पहले देखना है, उसमें क्या लिखा है, करेक्ट कि नॉट करेक्ट, उसके अकॉर्डिंग फिर आपने क्वेश्चन को सॉल्व करना है। Question number 25, the transformation of intimacy पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन नंबर डी गिडेंस। ठीक है, अगला question, question number 26, Talcott Parsons के अनुसार परिवार के दो प्रमुख प्रकार या कौन से हैं? सही आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी ए और B, primary socialization, personality stabilization. Question number 27, दो स्टेटमेंट है। पहला है जेंट्रिफिकेशन महानगरों में संपदा की वापसी की एक प्रक्रिया है, और स्टेटमेंट नंबर टू, यूरोप और अमेरिका में जेंट्रिफिकेशन महानगरों में संपदा की वापसी की एक प्रक्रिया है। सही आंसर है कि पहला सही है, first statement true, second statement is false. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, कृतियां और उसके लेखक। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी the body and society Turner की है, in the location of culture Bhabha, the coming of post industrial society D Bell, culture of practice Z Bauman. Question number 29, शोषण और दमन के विरुद्ध किसान विद्रोह के कारण कौन से थे? सही answer option number A, option number D और ऑप्शन नंबर ई, यानी कीमत वृद्धि, अकाल आदि के कारण उनकी आर्थिक दशा का ह्रास, संरचनात्मक परिवर्तन, किसानों को अपनी दशा सुधारने के लिए बढ़ती आकांक्षाएं। Question number 30, women in development विमर्श में संकलनात्मक परिवर्तन से संबंधित निम्नलिखित में से कौन से तथ्य सही हैं? एक क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, जो भी एग्जाम देना चाह रहे हैं अभी यूजीसी नेट जून 2023 का या दिसंबर 2023 का अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो ये दोनों ही पेपर में आपके लिए बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस आपको साबित हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर उनके आंसर भी है, यानी आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है। अगर आप थोड़ा भी कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप आंसर निकाल लोगे। तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी, यानी option number A, option number C और ऑप्शन नंबर डी और ई। ठीक है, यानी डब्ल्यू आई डी का मानना है कि महिलाएं एक समजाति समूह है। डब्ल्यू आई डी मिथक प्रक्षेपित करता है कि मात्र आर्थिक समस्याओं के समाधान के द्वारा महिला विकास की प्रगति की जा सकती है। डब्ल्यू आई डी में महिलाओं को विकास में सक्रिय अभिकर्ता के बिना विकास को लाभार्थी के रूप में माना गया है। और option number E decade for women यानी महिला दशक के अंतर्राष्ट्रीय मंच पर विकास में महिलाओं की नई परिस्थिति को महत्ता प्रदान की गई है। ये चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। विमेन इन डेवलपमेंट WID के बारे में जो चीज़ें सही हैं, हो सकता है अगली बार WID का स्टेटमेंट में पूछ लिया जाए, एक स्टेटमेंट ये दिया जाए और एक स्टेटमेंट ये दिया जाए, तो आपको पूरा पढ़ना होगा। तो यहाँ तक मैंने आपको 30 क्वेश्चंस कंप्लीट करा दिए हैं, बाकी के क्वेश्चन आपको नेक्स्ट पार्ट में कराएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कमेंट कर सकते हैं कि वीडियो कैसा लगा, शेयर कर सकते हैं अपने ग्रुप्स में, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching. Paper 1 की क्लासेस भी चलेंगी तो उनको भी सब लोग देखिएगा। Thank you.